हो के मायूस नायू शाम से ढलते रहिए जिन्दगी भोर है सूरच से निकलते रहिए एक ही पाउं पे ठहरोगे तो ठक जाओगे धीरे धीरे ही सही राह पे चलते रहिए मेरे पास आपके लिए एक आसान सा सवाल है बिल्कुल आसान और वो ये कि क्या आपको यकीन है कि एक दिन आपके सारे सपने सच होंगे और आप वो सब कुछ पा लेंगे जो आप पाना चाहते हैं अगर हाँ तो एक पल के लिए आँखे बंद करिए और देखिए कितनी खुपसूरत है वो जिन्दगी देखिए कितना खुपसूरत है किसी सपने का सच होना आईए अब लौट आईए अपनी अभी की जिन्दगी में और शुरू करिए छोटे छोटे कदम उठाना क्योंकि यही छोटे छोटे कदम आपको आपकी मंजिल तक लेके जाएंगे सपना कितना भी बड़ा हो उसकी शुरुआत हमेशा एक छोटे कदम से होती है आप जहां है आपके पास जो भी है और जितना भी है उसी से शुरू करिए क्योंकि कुछ शुरू करने के लिए आपके पास जितना भी है बहुत बहुत सारे लोग अपनी परिस्तितियों से संदोष्ट हो जाते हैं उन्हें लगता है कि उन्हें जो और जितना मिला है बहुत है क्योंकि वो अपनी comfort zone से बाहर नहीं निगलना चाहते उन्हें आदत हो गई है अपने हालात की और ये आदत उन्हें आगे नहीं बढ़ने देती ये आदत उन्हें बड़ा नहीं बनने देती लोग रोज सुबह उड़ते हैं, तयार होते हैं और फिर वही नौगरी करने चल पड़ते हैं जो उन्हें पसंद नहीं है वही नौगरी जो रोज उन्हें देरे देरे खा रही है अगर आपने खुद को सीमाओं में मान लिया है अगर आपने अपने सपनों को मार दिया है तो आप रोज मर रहे हैं, आप रोज आत्महत्या कर रहे हैं उठिये, कोशिश करिए, निकलिए अपने इस comfort zone से बाहर और पीछा करिए अपने सपनों का बन करिए सही वक्त, सही मौके और सही परिस्थितियों का इंगजार करना क्योंकि सही वक्त और सही मौका कभी आता नहीं, बलकि उन्हें सही मनाना पड़ता है शुरू करिए अपनी कोशिश आज और अभी से, क्योंकि शुरू करने के लिए हर वक्त और हर परिस्थिति सही है आप एक-एक कदम आगे बढ़िये, बाकिस सब अपने आप होने लगेगा क्या आप जानते हैं, आपके सपने का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है वो कौन है, जो आपको आपके सपने पूरे करने नहीं देता वो हैं आप खुद, आप खुद से बहाना बना लेते हैं आप खुद से जूट बोल लेते हैं, कि अभी आप तैयार नहीं है कौन कहता है कि सपने पूरे करने के लिए, बड़ा बनने के लिए, शुरुआत करने के लिए परफेक्ट होने की जरुरत है बक्वास है अब तक आपको आगे बढ़ने के लिए एक कदम उठा लेना चाहिए था किसी कोर्स में एड्मिशन ले लेना चाहिए था कोई एक्जाम दे देना चाहिए था कोई इंटर्वियू दे देना चाहिए था कोई बिजनस शुरू कर लेना चाहिए था कोई खत्रा उठा लेना चाहिए था कितना कुछ था जो आपको कर लेना चाहिए था पर आपने किया नहीं क्यों क्योंकि आप डरते हैं आप माने या ना माने आप डरते हैं आप डरते हैं असफल होने से आप डरते हैं गलती करने से आप डरते हैं क्योंकि आपको लगता है कि आप तैयार नहीं है, पर्फेक्ट नहीं है, लेकिन यकीन मानिए, आपको पर्फेक्ट होने की जरुरत नहीं है, आप जो पाना चाहते हैं, आप जो बनना चाहते हैं, आप जो करना चाहते हैं, आप जहां पहुचना चाहते हैं, उसके लिए आपको पर्फेक्ट होने की अगर जिन्दगी कभी आपको नीचे गिरा दे तो हिम्मत बनाए रखिये, होसला बनाए रखिये, देखिये उपर आसमान की तरफ, क्योंकि उपर वही उड़ता है, जो उपर देखता है, अगर आपका सफना जरूरी है आपके लिए, तो जाएए लड़िये इसके लिए, जो देखिये अपनी पूरी ताकत, क्योंकि सफना तब पूरा होता है, जब दिन और राग का होश ना रहे, खाने और पीने का होश ना रहे, सोने और जागने का होश ना रहे, सुकून और आराम का होश ना रहे, सफना तब पूरा होता है, जब इसके बिना जिन्दगी, पूरी बेकार और घटिया लगए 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 तो अगर आप चाहते हैं कि आने वाला दिन आने वाला साल आपका हो तो बंद करिये ना बोलना और शुरू करिये हां कहना शुरू करिये अपनी जंदगी को हां कहना शुरू करिये अपने सपनों को हां कहना शुरू करिये आप से कि दुनिया छोड़ते वक्त आप कोई ऐसा सपना पीछे छोड़के नहीं जाएंगे जो आपने पूरा ना किया हो कोई ऐसा मौका पीछे छोड़के नहीं जाएंगे जिसका आपने फाइदा ना उठाया हो दुनिया छोड़ने से पहले आप वो सब कुछ पा लेंगे जो आप पा सकते थे आप भी एक दिन गिरो बन सकते हैं आप भी एक दिन चैंपिन बन सकते हैं कोशिश करते रहे हार मत मानिये क्योंकि जब तक आप हर नहीं मानते तब तक कोई आपको हरा नहीं पाएगा सपना तब ही सच होता है जब उस सांस लेने जितना जरूरी हो जाए जिस दिन आपना सपना आपके लिए सांस लेने जितना जरूरी हो गया जिस दिन आप अपने सपने के लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार हो गए उस दिन दुनिया की कोई टाकत, कोई परेशानी, कोई समस्या आपको आपकी मंदिल सक पहुँचने से, आपको अपना सपना पूरा करने से रोख नहीं पाएगी